मेरे दिमाग में लफ्ज ही नहीं आ रहे, अब मैं क्या कहूँ,
ओहो।
लेकिन क्या शोएब भाई, जैसे कि आपसे भी पहले बात कर रहे थे, पाकिस्तान की टीम पहले से ही ये बता रही थी, कह रही थी कि चेन्नई में हमारा मैच मत रखो, अफगानिस्तान है सामने, स्पिन कंसर्न्स होंगे।
मुझे नहीं समझ आ रही।
ये एग्जैक्टली वही हुआ है क्या? उनका डर सामने आ गया क्या?
यार देखें यार, अम, उनका अगर स्ट्राइक रेट देखें गुरबाज का,
हम्म
जी।
वो तो इस विकेट पे तो 120-22 से खेल रहा है।
जी।
राइट।
हमारी पूरी टीम का जो स्ट्राइक रेट देखा है आपने, 90 प्लस नहीं है।
हम्म
जी।
तो इससे क्या शो होता है? आप मुझे,
तो वर्ल्ड कप में जो मैं कल से इंतज़ार कर रहा था अफ़गानिस्तान वर्सेस पाकिस्तान का मैच, रिजल्ट आ चुका है। अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान को आठ विकेट से हराया है। ऑब्वियसली ये बहुत बड़ी हार है पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान का वर्ल्ड कप में सफ़र मेरे हिसाब से अब लगभग ख़त्म हो गया है। ऑस्ट्रेलिया के चांसेस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गए हैं। अफ़गानिस्तान भी अगले अगर सारे मैच जीतता है तो उनके भी चांसेस ज़्यादा स्ट्रांग हो गए हैं। और पाकिस्तान मुझे लगता है अब इनके इंग्लैंड के साथ, अफ्रीका के साथ और न्यूजीलैंड के साथ मैच है, तो अब इनका तो बहुत मुश्किल है, मुझे सिनेरियो कठिन लग रहा है। पहले पूरा वीडियो देखते हैं, बहुत कुछ बोलने को है। खतरनाक सेलिब्रेशन होने वाला है अफगानिस्तान में और पाकिस्तान के अंदर भी होने वाला है। और कर्मा बैक हुआ है पाकिस्तान के लिए, कैसे मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेगा।
मुझे आपके पास आंसर है इसका कोई? इसका कोई
सर सर शोएब भाई, मतलब देखो स्पिनर तो मतलब
ये तो
कोई आंसर है आपके पास? मैं तो आप, मैं तो सब जवाब ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ, आपसे पूछ रहे हैं यार, कोई आंसर है नब्बे का स्ट्राइक रेट?
बट शोएब भाई वही है, लंबे टाइम से क्रिटिसिज्म तो चल ही रही है पाकिस्तान की इस बारे में कि वो मतलब एक ये बात होती है कि बाबर आजम के बारे में छक्का नहीं मार रहे हैं, बाकी टीम जो है थोड़ा डर डर के खेल रही है। इमाम उल हक का वहां पे अचानक से एक बयान आता है कि जी प्रोटीन कम खा रहे हैं, कार्बोहाइड्रेट ज्यादा खा रहे हैं, उनसे बात क्या कर रहे हैं, वो बोल क्या रहे हैं, कैसी कैसी बातें कर रहे हैं।
ओह, कसम से रियली मैंने नहीं सुना ये।
बड़ा अजीब सा एक बयान आया उनका, वो आप सुनना जरूर।
हाँ शोएब भाई।
आपको सच में मैं कह रहा हूं अभी अगर मूड खराब हो रहा है तब तो डेफिनेटली मूड खराब हो जाएगा।
नहीं यार, मेरे पास इतना टाइम नहीं है बयान सुनने के लिए भाई। यार मेरा नहीं भाई, मेरा कोई मूड नहीं है बयान सुनने का, और ना ही मुझे कोई ये, मुझे ये बता दे मैनेजमेंट, यार उनकी मैनेजमेंट देखिए अफगानिस्तान की, जडेजा बैठा हुआ है
जी।
हम्म
जो सबसे सियाना प्लेयर था। अगर ये आ, उनके पास की बात नहीं करता, ये इंडिया की कप्तानी करता तो इंडिया किसी और लेवल पे होती। वो सबसे ज्यादा सियाना आदमी बैठा हुआ वहां पे, और उनके साथ कौन बैठा हुआ है? Jonathan Trott.
Right.
जी।
Jonathan Trott बैठा हुआ है। ये दोनों पूरे के पूरे, मैं कहता हूं कि ये पीएचडियां की हुई इन्होंने। तो once you have a management like that sitting outside on the bench और पठानों को समझा रहे हैं, पहले तो बहुत बहुत मुबारक हो अफगानिस्तान को, ये कोई फ्लूक नहीं है, देखो तुक्का नहीं है, आप पाकिस्तान से बेहतर टीम थे।
हाँ। जी।
I admit that, salute to you, we love you as a brother. ये आप विन डिजर्व करते थे। आप दो साल से आप हमसे हार रहे थे, बुरी तरह से हार रहे थे, आपके इमोशंस बाहर आ रहे थे, लेकिन आपका जो जज्बा था ना वो आज जीत गया। आज आपकी सेंसिबल अप्रोच जीत गई, आज आपकी क्लिनिकल अप्रोच जीत गई। आज आपने ये बता दिया पाकिस्तानी बैट्समैनों को बैटिंग करते कैसे हैं भाई साहब। ये अफगानिस्तान को ने आज पाकिस्तानी को बताया है कि बैटिंग कैसे करते हैं। हम 40 साल से जो रगड़ा खा रहे हैं दुनिया में, आपकी इकॉनमी भी बेहतर हो गई है, आपकी क्रिकेट भी बेहतर हो गई है, आपकी बैटिंग भी बेहतर हो गई है, आपके फास्ट बॉलर जो थोड़े बहुत सियाणे होंगे तो ये 230 भी ना करने देते।
जी।
तो ये बात it's a reflection of our choices. ये क्रिकेट नहीं है भाई। अगर आप, आप मेरे, मेरे से बहुत छोटे हो, मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, मैं बहुत दुनिया घुमा हूँ, क्रिकेट नहीं है ये, ये रिफ्लेक्शन ऑफ द नेशन है, रिफ्लेक्शन ऑफ द चॉइसेस है कि आपने किन चॉइसेस को ऊपर लेके आना है। This is what your choices are. Mickey Arthur and, uh, uh, पता नहीं दूसरा कौन सा बॉलर है आपके पास, coach, I don't know what's Morne Morkel और पता नहीं कौन कौन रखा हुआ है।
जी।
This is a choices. और इमेजिन कि आपकी choice to lead the country is this guy, to bat, to, to opening the bat for a country this guy. This is your choices, right? So अगर ये आप चॉइसेस के साथ आगे, मुझे कोई अंजाम से कोई तहज्जुब नहीं हुआ। मैं आपको, मैंने जो बातें रिकॉर्ड करके मैंने दोस्तों को रखी हुई थी, मैंने कहा यार ये निकालना मत जब तक मैच हो ना जाए। मैंने उनसे कहा था, ये मैं अभी आपको एक वीडियो क्लिप भिजवाऊंगा, आप मेरे छोटे भाई हो, मैंने पहले रिकॉर्ड करके भेजा था कि पाकिस्तान इन इन से हारेगा और ऐसे ऐसे हारेगा और इतने इतने रन करेगा।
जी।
वो इसलिए कहा था कि मुझे पता है पोटेंशियल कि इन्होंने दिल गुर्दा दिखाना नहीं। सो बट अगेन मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान क्या रेप्लिकेट कर सकता है इससे बुरी परफॉर्मेंसेस? नहीं।
हम्म।
मैं क्या नहीं, मैंने I made a pact for you with you guys and and with the media, you know 92 में भी यही हालात थे
जी।
जी।
92 क्रिकेट में भी, 92 वर्ल्ड कप में भी यही हालात थे। अब इससे ज्यादा वर्स क्या हो सकता है कि आप अफगानिस्तान से भी हार गए। तो ये मैटर ऑफ प्राइड थी हमारे लिए, जो हम अभी हमें ये बर्दाश्त करना पड़ेगा। अफगानी ब्लास्ट करेंगे, बिल्कुल करना भी चाहिए, वो जीते हैं, लेकिन ये क्या 92 रिपीट हो सकता है? क्या बाबर आजम इमरान खान हो सकता है? क्या शाहीन शाह वसीम अकरम हो सकता है? क्या हारिस रऊफ आकिब जावेद बन सकता है? क्या शादाब मुशी बन सकता है? ये सवाल पूछने के लिए ना अब टीम को इकट्ठा बैठना पड़ेगा।
जी।
यार क्या हम ये कर सकते हैं? 92 में तो ये हमने किया ना, क्या दोबारा हो सकता है?
जी।
अगर सवालों में से जवाब आ गया वहीं पे हाँ हाँ कर सकते हैं और डिस्प्ले ना किया तो यार मेरा ख्याल 8 नवंबर है, मेरा ख्याल वो फ्लाइट लेके वापस आ जाओ।
<laughs> मतलब शोएब भाई, आप, आप कहना चाह रहे हो कि अगर पाकिस्तान को कोई बचा सकता है तो वो सिर्फ एक कुदरत का निजाम है।
यार वो इस वक्त कप्तान है, वो कप्तान बचा सकता है।
<laughs>
कप्तान अपना स्ट्राइक रेट 120 तो पहले करे ना।
जी।
दूसरा वो ये बिलीफ सिस्टम उनको दे कि यार हमने बाउंस बैक करना है, क्या हो गया, 4 मैच पड़े जीतते हैं चारों चारों, क्या हो गया।
मैं होता मैं होता तो लड़ जाता। मैं ऑनेस्टली मैं होता तो लड़ जाता, मैं कट जाता, मर जाता। मैंने मैंने नहीं देखना था आगे पीछे। चार मैच है ना, ऑस्ट्रेलिया अपना रह गया, साउथ अफ्रीका, इंग्लैंड रह गया, बांग्लादेश रह गया, आ जाओ, मैं नहीं छोड़ूंगा।
हम्म।
सर वो गुस्सा दिखाना है आपने यार, हमने चार मैच जीतने हैं अब।
जी।
अगर पाकिस्तान इस इंटेंशन के साथ दोबारा उतर गया ना तो that's it, game is over. आप पांच मैच जीत के भी क्वालिफाई करते हैं। ऑस्ट्रेलिया भी अभी फंसी हुई है, कोई साउथ अफ्रीका निकली तो नहीं है, कोई इंग्लैंड तो क्वालिफाई तो नहीं कर गई।
जी।
लेकिन हाँ ये बात है, हमारी प्राइड आज जरूर हर्ट हुई है। आ, लेकिन यार मैं इसलिए कहता हूँ यार प्राइड हर्ट हुई है तो that's fine. भाइयों से हारे हैं तो कोई बात नहीं, हार गए, भाइयों से भी हारते ही है ना यार, अपनों से हार जाए खैर है, हम तो तुमसे भी हार गए यार, ये बड़ा मसला हुआ यार।
ले, लेकिन लेकिन शोएब भाई अगर यहाँ पे हम देखें पहले
जीते गए किससे पर शोएब भाई?
मुझे यार मुश्किल लग रहा है यार, मुश्किल लग रहा है।
दो टीमें दो टीमें जो पहले बड़ी टीमें थी उनसे हारे कि ठीक है इंडिया हो गया ऑस्ट्रेलिया हो गया, दो छोटी टीमें थी सोटू से छोटी टीम है कि श्रीलंका थी नेदरलैंड थी। अब ये हार कितनी ज्यादा चुभने वाली है अफगानिस्तान से जिसको सोटू से छोटी टीम कहा जा रहा था।
हम्म। यार वो छोटी टीम नहीं थी, मैं आपको बार बार यही कह रहा हूँ, ये छोटी टीम नहीं है।
हम्म।
इनके पास सियाने कोचेज हैं, इनके पास जज्बा है, इनके पास दिल गुर्दा है। ये पठान जो कौम है ना, ये हम इनके साथ रहते हैं, ये ये बस एक चीज जानते हैं, just do it, just do, don't think, just do, simple. इनके लिए यही है। आज उन्होंने करके दिखाया और बेहतरीन कौमों में से एक कौम है।
जी।
और मैं आपको बता रहा हूं कि जिस स्पीड से ये जा रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूं कि ये दुनिया की टीमों को पैंटी लगाएंगे। इनका इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, इनके पास फर्स्ट क्लास नहीं है, इनके पास अभी पूरा एक मैकेनिज्म नहीं है, पूरा सिस्टम नहीं है। उसके बाद ये हाल है। अभी चालीस साल पचास साल बाद वॉर से निकले हैं और यहाँ देखो कहाँ से पहुंच गए हैं। इकॉनमी इनके ऊपर जा रही है। और देखें इनके बच्चे देखें यार, क्या सिक्सटी फाइव किया गुरबाज ने यार, देखो एटी सेवन देख लो, क्या माल है यार।
राइट।
मिलना कितना सेंसिबल खेले हैं। I I hats off to them, well done.
लेकिन भाई जडेजा जो इनके मेंटोर है उन्होंने भी कहा था कि छोटी टीम बड़ी टीमों को हराकर ही बड़ी टीम बनती है, अब वो बड़ी टीम बन गई है मतलब।
ऐसा ही है सर जी। मेरा ख्याल है कि देखें, मैं फिर मैं वीडियो का हवाला दूंगा, मैं आपको डेट सारा रिकॉर्ड, मैंने कहा था उनसे ये शायद चार में ये क्वालिफाई कर जाएं, सेमीज में, फाइनल में शायद ही क्वालिफाई कर जाएं। ये दो वर्ल्ड बीट, ये, ये चैंपियंस जो है ना, पाकिस्तान और इंग्लैंड, और इंग्लैंड तो यार ये अभी अभी तो पिछले साल वर्ल्ड चैंपियन बना था आपने, अब पिछले world cup में इनको हरा के अंदर आए हैं, पाकिस्तान को भी हराया है, इंग्लैंड को भी हराया है, तो क्या what stopping you?
हम्म।
Nothing stopping you to play the semifinal. मैं तो रूट कर रहा हूँ फॉर अफगानिस्तान, be very honest with you. मैं तो खुद, मुझे पठान कहते हैं, तू है पंजाबी, अंदर से पठान है तबीयतन।
जी।
सो मेरा तो खैर, मेरा तो एक काम दिमाग भी पठान वाला काम करता है। So I really believe that you know this is a team to look out for. ये कोई रन ओवर टीम नहीं है, ये पैंटी लगाएगी सेमीफाइनल तक, और मुझे पूरा यकीन है इनको जाना चाहिए semifinal. But I must believe that he is a far better bowler than I am. He's the greatest ever in top five fast bowlers in the history of cricket. But But thing is who who are they going to inspire? आप में से कोई ऐसा इंस्पिरेशन फिगर लगता है कि ये जो नई जनरेशन को इंस्पायर करेंगे?
बिल्कुल नहीं।
आप बी ऑनेस्ट विद मी, इंस्पायर
नहीं नहीं,
हम तो शोएब भाई, हम तो आज भी आपकी हाईलाइट उठा के देख रहे होते हैं, पुरानी वाली।
करने वाला लगता है कुछ आपको कैरेक्टर कैरेक्टर नजर आता है इनमें?
अगर बॉलिंग बॉलिंग अगर देखनी है तो फिर वही देख रहे होते हैं।
पूरे पूरे मैच
आज वाले अगर दिखा दिख रहा होता है तो सिर्फ हारिस रऊफ का वो जो कोहली छक्का मारते हैं, Kohli goes down the ground, Kohli goes out of the ground, वही दिख रहा होता है आज की बॉलिंग के लिए तो सॉरी, लेकिन यही है।
एग्जैक्टली। सो सो मेरे भाई मेरे भाई पाकिस्तान में भी people are not interested anymore.
हम्म
अगर आपको लगता है पाकिस्तान वेरी इंटरेस्टेड, बड़े इमोशनल हो गए हैं, हाँ गुस्सा है दिली दिल में, देखा है मैच टीवी से गुजरते देखा यार है यार हटा भाई, तो अब निकल गए। तो अभी हमारे यहाँ जो अटेंशन स्पैन है ना, वो ये था कि इंडिया से मैच जीते तो हमारा इंटरेस्ट वापस आ जाता, हम वो भी नहीं जीते, हम हम अफगानिस्तान से हारे तो बिल्कुल हमारा इंटरेस्ट लेवल गिर गया। So we not bothered about it, be honest with you, as a nation we are not bothered about it anymore, because after these sort of performances you're not inspiring nobody, you don't have the characters to inspire anybody. Now on the top of that, आपने क्रिकेट का जो स्ट्रक्चर दिया हुआ है वो मीडियोकर लोगों को दिया हुआ है। I mean, why would I be bothered to, you know, to even talk about that? I'm sitting here on the Z. Reason why I'm sitting on the Z, I had to speak about the cricket. Otherwise, I wouldn't be making a videos here. I'll be very honest with you.
Hmm
I'm not bothered about it nowadays in cricket.
सबसे सबसे मुश्किल है ये ये तो।
लेकिन ये मुश्किल मुश्किल तो डेफिनेटली है, क्योंकि जिस तरीके से पाकिस्तान डिसअपॉइंट कर रही है।
Hmm.
शोएब भाई, आपको क्यों लग रहा है, आप पहले भी कह रहे थे कि ये लोग you know close fight नहीं दे रहे हैं, क्या वजह लग रही है आपको कि पाकिस्तान ये क्यों मतलब कंधे झुका झुक गए हैं इनके, क्लोज फाइट क्यों नहीं दे पा रहे, मेंटल ब्लॉक है कोई, क्या है
यार इनको ना कोच करने वाला तगड़ा बंदा है, ना चेयरमैन है, ना इनके बच्चों के पास कोई ऐसा फादर फिगर है, कोई तगड़ा बंदा हो जो उनको साथ हौसला दे, स्टार बनाए, खिलाना सिखाए, पिलाना सिखाए, इनको बोलना सिखाए, इनके साथ चले, इनको हीरो बनाना सिखाए। यार वो चाहिए। मैं ऑनेस्टली, लोग कहते हैं यार शायद इसको चेयरमैन बनने का बड़ा शौक है, और यार मैं बिलीव करता हूँ, मैं तुम्हें इंडियन चैनल बैठ के कह रहा हूँ यार, I am indebted to my own system, I am the beneficiary beneficiary of my own system.
ji.
Pakistan का मेरे पे कर्ज है, मैं बेनिफिशियरी तो हूं ना पाकिस्तान का। यार मुझे मेरे साथ मेरे मुल्क ने क्या बुरा किया, आप मुझे ये बताओ। मुझे नाम दिया, घर दिया, बच्चे दिए, रहने की जगह दिया, दुनिया का सुपरस्टार बन गया। पाकिस्तान ने मेरे साथ क्या बुरा किया यार? क्या मेरा हक नहीं बनता पाकिस्तान की दो चार गालियां मैं भी खाऊं?
जी।
मैं इसीलिए कहता हूं यार कि I know how to build brands, और बिल्डिंग ब्रांड इसलिए हो सकता है कि जब आप मैचेस जिताना शुरू करोगे।
हम्म
हम्म
मैचेस जिताने के लिए आपको टैलेंट लाना पड़ेगा, टैलेंट लाने के लिए वो आंख लानी पड़ेगी। वो आंख किधर से आएगी? जब आप पेंडू ला के बिठा दोगे, जब आप इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर पेंडू बिठा दोगे, आप मीडियोक्रिटी को ला के प्रवेल करोगे, बिठाओगे, तो मेरी जान आउटकम यही होगी। ये सारी कहानी इस टोटल पूरे मुल्क का किस्सा ये है, मीडियोक्रिटी।
पर शोएब भाई,
तो अगर पॉकेट ही आप बाहर नहीं निकलोगे।
तो शोएब भाई ये जो बीच में आके कोई कह जाता है, इधर उधर इंटरव्यूज में आके कोई कह जाता है कि जी टीम के अंदर सिफारिशी प्लेयर्स आ रहे हैं, पर्ची प्लेयर आ रहे हैं, ये सच है क्या?
जी।
ये सच में हो रहा है?
यार दो मैं सुनने को मिलता है। देखो मैं लीस्ट आप followed Pakistan cricket, I be very honest with you, at least followed, because आपने मेरे डेढ़ साल से वीडियो भी नहीं देखी होंगी। यूट्यूब पे मैं वीडियो भी बनाता, लोग कहते हैं यार पैसे बनाने के लिए वीडियोस बनाता है ये, शायद इंडिया में इसकी बड़ी फॉलोइंग है, वहां से बड़े पैसे आते हैं उसको। मैं तो डेढ़ साल के बाद अब वीडियो बनाना शुरू की है मैंने, वो आठ नौ महीने बाद वीडियोस डाली। वो वर्ल्ड कप आ गया था तो मेरी टीम मुझे लगी सर बनाएं प्लीज, और मुझे ऑफिस जबरदस्ती ले आए मुझे इस रात को कि सर बैठे प्लीज, काम करें, ये करें वो करें। तो आप अब आपका सवाल क्या था मैं भूल गया।
नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि इधर उधर जो मीडिया में आता रहता है पर्ची प्लेयर, सिफारिशी प्लेयर, ये सच में हो रहा है क्या?
पर्ची प्लेयर
यार यहाँ सुनने को मिल रहा है कि यार दोस्ती यारी में खिला रहे हैं, दोस्ती यारी निभाई जा रही है, कप्तान अपने लोग रख रहा है, पता नहीं क्या कर रहा है। मुझे सुनने को मिल रहा है कि personally I don't know any of them, I be very honest with you, because I followed Wasim Akram, I followed Imran Khan, I followed Waqar Younis, I followed Sachin, I followed Viv Richard, I followed Ricky Ponting. मैं ग्रेट्स ऑफ द ग्रेट्स को फॉलो किया है यार। वो देखने के बाद ये तो नहीं देख सकता ना यार। अब आप मुझसे ये कह रहे हैं कि ये क्रिकेट देखो, वो तो आपने काम धंधा दिया, वो तो इसलिए काम कर रहा हूँ, देखना पड़ जाता है। Otherwise I wouldn't be watching cricket, I be honest with you.
लेकिन शोएब भाई
जी, पर पर शोएब भाई
I am so I am so I am totally disappointed यार।
अगर
मैं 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 पाकिस्तान खेला हुआ हूँ यार, मुझे तकलीफ हो रही है, मुझे तकलीफ हो रही है, अभी वेरी ऑनेस्ट मुझे मुझे दर्द हो रहा है, तकलीफ हो रही है
जी, पर ये पर शोएब भाई <laughs> ये कितना बड़ा मौका था, मतलब जो ये टीम है, मतलब उनके पास कब ये दोबारा मौका मिलेगा कि ये लोग इंडिया आए, वर्ल्ड कप खेले और उसमें एक अच्छी परफॉर्मेंस दे पाए। तो मतलब ये कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी थी जो पाकिस्तान टीम ने बस यूं ही प- पहले पांच मैच में तो एटलीस्ट बिल्कुल गवा दी है।
एंड वर्सेस इंडिया भी।
यार। जब मैं इंडिया आया था 97 98 में हमारी टीम आई थी, तो हमारे सारे लड़के थे ना, हम ग्वालियर किला गए, हमने मेमोराइज किए नाम, दारा शिकोह कहाँ रखा गया, क्या हुआ, हिस्ट्री, मैचेस कैसे हैं, ग्राउंड कैसे हैं, लोग कैसे हैं, बहुत सारे फ्रेंड्स बनाए।
जी।
तो मुझे लगता था यार शायद हम कभी वापस ना आए यहाँ पे, तो शायद मैं ग्वालियर ग्वालियर में मैं गया भी नहीं।
हम्म। जी।
अच्छा, फिर मैं दिल्ली आ गया, मुझे बड़ी फैसिनेशन थी दिल्ली के साथ, क्योंकि मुसलमानों की हिस्ट्री है दिल्ली के साथ, बहुत लंबी चौड़ी हिस्ट्री है।
जी।
तो मुझे ये था यार कि मैं दिल्ली में खेलूं, फिरोज शाह कोटला में खेलूं, आ, तो मुझे चांस नहीं मिला, कुंबले दस आउट कर गया, तो मुझे खिलाया नहीं उन्होंने।
हम्म।
सो, मुझे मेमोरीज थी कि इंडिया की यार कि शायद मुझे दोबारा मौका ना मिले, तो मैं इसकी जो भी चीज है इसको रिमेम्बर कर लेता हूँ, इसको एनहांस कर लेता हूँ, और कभी मुझे मौका मिला मैं ऐसा कुछ करके जाऊं कि इंडिया के लोग मुझे याद रखें हमेशा।
जी।
तो देन वो जो प्लानिंग चल रही थी, मैं जो डेढ़ डेढ़ महीना मैं जब सोच रहा था कि यार मैं इंडिया आया हूं तो India should know me, India should has to know me, कि इंडिया को पता चला नहीं शोएब अख्तर कौन है।
जी।
तो मुझे बड़ी फैसिनेशन हुआ करती थी। तो ये मौका होता है यार ये चीजों का। फिर मैंने कोलकाता वाला स्पेल किया तो वो हो गया। तो मुझे ये याद, वो याद है।
जी।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। अब मैं देख रहा हूँ ये लम्हे, ये बहुत ही बुरे लम्हे हैं पाकिस्तान की हिस्ट्री के। और पाकिस्तान के कैप्टन बाबर आजम ने आज बहुत स्लो खेला। ये बैटिंग ट्रैक विकेट था, स्पिन ट्रैक समझ के इन्होंने बहुत नॉर्मली खेला, इनको समझ जाना चाहिए था। इन्होंने स्कोर, अफ़गानिस्तान ने कितना अच्छा खेला, इन्होंने पाकिस्तान के स्पिनरों को एक विकेट नहीं लेने दिया यार, ऐसा धोया और मतलब सेंसिबल तरीके से, कोई हपड़ा दप अपरा दपड़ी नहीं, बिल्कुल आराम से रन बनाते गए। बिल्कुल मुझे बीच में गुस्सा आ रहा था कि ये थोड़ा तेज़ क्यों नहीं खेल रहे हैं, बट इन्होंने जिस तरीके से खेला है। मौलाना रिजवान के लिए मैं काफ़ी दुखी हूँ। अफ़गानिस्तान के लोग देख रहे हो नमाज़ पढ़ रहे हैं, ये जो नए नए मुल्ले बनते हैं ना, एक कहावत है नया नया मुसलमान बना हुआ ज़्यादा दिखाता है। अफ़गानियों नहीं, पाकिस्तान वालों को मुसलमान बनाया, आपको पता होगा, अफ़गान भाईजान बोलते थे जो इस दुनिया में नहीं है अब। तो ये चीज़ें आप देख सकते हो। और क्या मतलब यार, एक तो अफ़गानिस्तान के फैंस नहीं है और पाकिस्तान के फैंस भी नहीं है, नहीं तो आज मज़ा आता। इनके मैच आपको याद होंगे, काफ़ी दर्शकों में लड़ाई होती है, दर्शक काफ़ी पीटते हैं एक दूसरे को। तो आज का जो मैच है बहुत बड़ी बात है। और अजय जडेजा को मैं देख रहा हूँ, अजय जडेजा भी बैटिंग या मेंटोर हैं या क्या है, वो भी काफ़ी खुश हैं। और अफ़गानिस्तान यार ये उलटफेर नहीं है, ये उलटफेर नहीं है, आप इसे उलटफेर ना समझें। अफ़गानिस्तान ने इससे पहले इंग्लैंड को हराया है, तो डेफिनेटली एक बड़ा मैच है। और एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि कर्मा बैक क्यों हुआ? आपने देखा होगा भारत के जो मुस्लिम डोमिनेटिंग एरिया हैं वहाँ पे पाकिस्तान की जीत किसी भी टीम के ख़िलाफ़ हो, बड़े मैचों में, वर्ल्ड कप में या इंडिया के ख़िलाफ़ हो, बम फटा के फूटते हैं। और ये एक बहुत बड़ी सच्चाई है, आपको वीडियो मिल जाएंगे, आपको प्रूफ मिल जाएगा। आज से 20 साल पहले, 10 साल पहले ये बात होती, मोबाइल का ज़माना नहीं था, सीसीटीवी नहीं था, तो ये सब चीज़ें नहीं पता चलती थी। बट आजकल सोशल मीडिया में ज़माने भर की चीज़ों में पता चल जाता है। तो ये पाकिस्तानी काफ़ी खुश होते थे, देखो हमारे मुस्लिम भाई इंडिया में हमारी जीत को सेलिब्रेट कर रहे हैं। अब अफ़गानिस्तान के जो रिफ्यूजी हैं 30 लाख से ज़्यादा पाकिस्तान में रहते हैं, वो ये सेलिब्रेट करेंगे। आपको कल वीडियो मिलेंगे, सोशल मीडिया में मिलेंगे, ट्विटर पर मिलेंगे, अभी से वीडियो मिलेंगे, तो आप देखना उनकी कैसी जलेगी। तो मतलब ये कर्मा बैक हुआ है, कर्मा बैक हुआ है। हालांकि ठीक है, अब क्या बोलूँ, आज आप देख सकते हो भारत के कई मुस्लिम चेन्नई एन्नई के पाकिस्तान की जर्सी पहन के सपोर्ट करने आए थे, उनको भी अच्छा बाबा जी का ठुल्लू मिला है। अफ़गानिस्तान को सपोर्ट कर सकते थे ना, लेकिन नहीं। आपको पता है यहाँ पे हम जैसा कि बहुत सारे लोग पाकिस्तान को दिल से चाहते हैं, कोई मतलब इनको कोई रोक टोक भी नहीं है। पाकिस्तान के कितने सारे आज जर्सी लोग पहन के पहन मतलब कितने सारे लोग थे दर्शक में जर्सी पहन के, तो पाकिस्तान के 140 लोगों को केवल वीज़ा मिला है और टोटल टीम मेंबर्स है, तो ये कहाँ से आ गए? शकल से ही दिख रहे थे वो इंडियन है, पाकिस्तान की जर्सी पहने हुए हैं। तो समझो आप, आपको क्या कहना है प्लीज़ कमेंट अपनी राय दें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, मैं मिलता हूँ इसी तरीके।